Welcome to Knowledge Seekers guys. तो इस वीडियो में गाइस मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम अपना जो VPA है गाइस वो चेक कर सकते हैं, Virtual Payment Address और PhonePe as well as Google Pay. तो PhonePe और Google Pay के दोनों के जो Virtual Payment Address है गाइस वो कहाँ रहता है वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ताकि जब आप कोई भी पेमेंट वगैरह करें और आपको VPA वगैरह लगे तो आपको पता रहे कि VPA हमें कहाँ से चेक करना पड़ता है और कहाँ से हमें VPA लेना पड़ता है। ठीक है, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए गाइस ताकि आपको सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाए।
तो सबसे पहले गाइज मैं आपको बताता हूँ कि कैसे हम अपने गूगल पे का जो VPA है वो चेक कर सकते हैं। तो गूगल पे पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, जहाँ पे हमारी प्रोफाइल पिक है गाइज उस पर हमें क्लिक करना है ऊपर side right hand side top में। तो जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमें सेटिंग का जो ऑप्शन है गाइज वो देखने को मिलता है। तो सेटिंग्स पे हमें पहले क्लिक कर लेना है। फिर सेटिंग्स में क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे ऊपर साइड जहाँ पे हमारी प्रोफाइल पिक है उसके थोड़ा राइट हैंड साइड में गाइज यूपीआई आईडी लिखा है। ठीक है, तो यूपीआई आईडी के आगे जो भी कुछ लिखा है गाइज वो हमारा है VPA. ठीक है, तो यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन भी लिखा है, तो जिससे आप कॉपी वगैरह कर सकते हो और जहाँ पे भी आपको VPA रिक्वायर्ड होगा गाइज तो ये आप वहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। ठीक है, तो गूगल पे में हमें VPA ऐसे चेक करना है। अब मैं आपको बताता हूँ गाइज कि PhonePe में हम VPA कैसे चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए गाइज मैं पहले तो PhonePe जो है मेरा वो ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं फ़ोन पे ओपन करता हूँ गाइस तो कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हमें गाइस नीचे में जो है स्विच का ऑप्शन, उसके बाजू में है गाइस माई मनी का ऑप्शन, तो माई मनी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे हमें जाना है गाइस पेमेंट्स में बैंक अकाउंट का जो ऑप्शन है वहाँ पे हमें क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही बैंक अकाउंट में क्लिक करते गाइस तो यहाँ पे जितने भी आपके अकाउंट्स होंगे वो देखने को मिल रहे होंगे। तो जो भी अकाउंट का आपको VPA चाहिए गाइस उस अकाउंट पे क्लिक कर लेना। तो जैसे मैं यहाँ पे यूनियन बैंक के अकाउंट पे क्लिक किया तो इसके नीचे गाइस यहाँ पे लिखा है भीम यूपीआई आईडीज़। तो इसके ऊपर जो सबसे ऊपर है गाइस वो आपका जो VPA है वो है आपके PhonePe का VPA. बाकी नीचे के जो दो है गाइस उसको अगर आपको एक्टिव करना है वो कर सकते हो, बट जो सबसे ऊपर है guys Y B L at the rate Y B L वाला वो आपका VPA एड्रेस है PhonePe का। ठीक है, तो ये आप को जहाँ पे भी रिक्वायर्ड होगा तो ये एड्रेस आप वहाँ पे डाल के अपने जो फर्दर पेमेंट्स है उनको कंटिन्यू कर सकते हो। ठीक है, तो VPA का गाइस काफ़ी काम आता है आपको। तो ये PhonePe का VPA है और वो इसके पहले मैंने आपको जो दिखाया था वो गूगल पे का VPA है। ठीक है, तो ऐसे हम सब कुछ चेक कर सकते हैं।
गाइस PhonePe और गूगल पे का जो VPA है वो चेक कर सकते हैं। कभी भी गाइस हमें पेमेंट वगैरह करना पड़ता है तो VPA की हमें ज़रूरत लग सकती है, तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। और अगर आपको ये वीडियो गाइस इन्फॉर्मेटिव लगता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस, ताकि ऐसे वीडियोज़ के जो अपडेट्स है वो आपको मिलते रहे।